क्या आप भी Google drive में से photo को delete करना चाहते हो? क्या आपको नहीं पता Google drive में से photo को कैसे delete किया जाता है? तो दोस्तों, आज के इस Video में हम आपको बताएंगे Google drive में से photo को कैसे delete किया जाता है। तो चलिए दोस्तों, आज की Video शुरू करते हैं। लेकिन उससे पहले दोस्तों मैं आपको बता दूं, अगर आप इस चैनल पर नए आते हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर देना और साथ ही में बेल आइकन को प्रेस करके ऑल का ऑप्शन सिलेक्ट कर लेना, ताकि हम जो भी वीडियोस डालें उसका नोटिफिकेशन आप तक तुरंत मिल सके। दोस्तों, Google drive में से photo को delete करने के लिए सबसे पहले आपको अपना Google drive open करना पड़ेगा। जब दोस्तों आप अपना Google drive open करेंगे तो आपने जितने भी इमेजेस सेव की होगी Google drive में वो सारी की सारी आपको दिख जाएंगी। अभी आपको जिस भी इमेज को delete करना है उस इमेज के ऊपर आपको सिंपल से क्लिक कर देना होगा। फॉर एग्जाम्पल के लिए मैं आपको बता दूं, मुझे समझो ये वाले इमेज को delete करना है तो इसके ऊपर मैं सिंपल से क्लिक कर दूंगा। इस इमेज के ऊपर क्लिक कर देने के बाद दोस्तों आपको ऊपर थ्री डॉट्स नजर आएंगे, उन डॉट्स के ऊपर आपको सिंपल से क्लिक कर देना है। जब आप थ्री डॉट्स के ऊपर क्लिक कर दोगे तब आपके सामने बहुत सारे ऑप्शन आएंगे जिसमें लिखा होगा शेयर इमेज, डाउनलोड, फिर कॉपी लिंक। तो आपको सिंपल से थोड़ा नीचे आना है। नीचे आने के बाद दोस्तों आपको इधर एक ऑप्शन दिखेगा रिमूव, ठीक है, तो आपको सिंपल से रिमूव के ऊपर क्लिक कर देना है। जब दोस्तों आप रिमूव के ऊपर क्लिक कर दोगे तो आपको ये बोलेगा मूव ट्रैश, तो सिंपल से आपको मूव ट्रैश के ऊपर क्लिक कर देना है। जब आप दोस्तों मूव ट्रैश के ऊपर क्लिक कर दोगे तो आपकी ये वाली इमेज रिमूव हो जाएगी। अब दोस्तों मैं आपको बताऊंगा कि Google drive में से सारे इमेज को एक साथ कैसे delete कर सकते हैं। उसके लिए आपको क्या करना है, आपको बैक आना है। बैक आने के बाद दोस्तों समझो अभी आपको ये सारे के सारे इमेजेस जितने भी आपने सेव किए हैं अपने Google drive में उन सभी को आप delete करना चाहते हो तो सिंपल से आपको कोई भी इमेज के ऊपर प्रेस कर देना है। इमेज के ऊपर प्रेस कर देने के बाद दोस्तों सिंपल से ये इमेज सिलेक्ट हो जाएगी। सिलेक्ट होने के बाद दोस्तों आप सारे के सारे इमेज यहाँ से सिलेक्ट कर सकते हो, जैसे कि आप स्क्रीन पर देख रहे हो। इन सारे इमेज को मैंने अभी सिलेक्ट कर लिया है। तो दोस्तों ऊपर आपको delete का एक आइकॉन दिखेगा, आपको सिंपल से उस delete के आइकॉन के ऊपर क्लिक कर देना है। जैसे आप delete के आइकॉन के ऊपर क्लिक कर देंगे आपके सारे के सारे इमेज परमानेंटली delete हो जाएंगे अपने Google drive में से। तो दोस्तों आप भी इसी तरह से अपने Google drive में से इमेजेस को delete कर सकते हो।